व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे To Kill a Mockingbird. ये एक नॉवल है जो एक अमेरिकन राइटर Harper Lee ने लिखा। इस वीडियो में सबसे पहले हम Harper Lee का इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे, फिर इस नॉवल के की फैक्ट्स देखेंगे, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड डिस्कस करेंगे, मेजर करैक्टर्स की बात करेंगे, समरी, थीम्स और एनालिसिस। वन बाय वन हम इन सारे पॉइंट्स को डिस्कस। तो चलिए Harper Lee के इंट्रोडक्शन से आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये एक अमेरिकन राइटर हैं जो 28 अप्रैल 1926 में मिनरोवल में पैदा हुई। इन्होंने 1949 में यूनिवर्सिटी ऑफ अलाबामा से लॉ की डिग्री हासिल की और 1950 में ऑक्सफोर्ड में चली गईं। ऑक्सफोर्ड में इन्होंने एक साल गुजारा और फिर उसके बाद न्यूयॉर्क चली गईं ताकि अपना पूरा फोकस लिखने पर कर सकें और लिख सकें। इनका फेमस नॉवल है To Kill a Mockingbird, जो 1960 में पब्लिश हुआ और पब्लिश होते ही ये नॉवल बहुत फेमस हो गया। 1961 में इस नॉवल ने पुलित्जर प्राइज़ जीता और 1999 में इसे बेस्ट नॉवल ऑफ सेंचुरी के तौर पर चूज़ किया गया। 1960 में Harper Lee ने पब्लिक लाइफ से दूरी इख्तियार कर ली। 2015 में इन्होंने एक और वर्क लिखा जिसका नाम था गो सेट अ वॉचमैन। ये work To Kill a Mockingbird का ड्राफ्ट था। इस वर्क के पब्लिश होते ही बहुत कंट्रोवर्सी हुई। कुछ लोग कहने लगे कि इनके पब्लिशर ने इनकी बढ़ती हुई उम्र का फ़ायदा उठाया है, लेकिन रिसर्च से कुछ भी साबित नहीं हुआ था। 2016 में Harper Lee की डेथ हो गई और उस वक्त उनकी एज 89 इयर्स थी। इस नॉवल के की फैक्ट्स की बात करें तो इसका फुल टाइटल है To Kill a Mockingbird. 1950 से 1960 के दरमियान ये लिखा गया, न्यूयॉर्क सिटी में लिखा गया। 1960 में ये पब्लिश हुआ। इसका लिटरेरी पीरियड है मॉडर्निज्म, जॉनरा है बिल्डुंग्सरोमान। बिल्डुंग्सरोमान एक ऐसा नॉवल होता है जिसमें करेक्टर की चाइल्डहुड से लेकर उसकी अडल्टहुड तक की ज़िंदगी दिखाई जाती है, उसकी पर्सनल, साइकोलॉजिकल और मॉरल ग्रोथ दिखाई जाती है कि कैसे उस करेक्टर का सोसाइटी से इंटरेक्शन होता है और कैसे उसकी ग्रोथ होती है। ये सब कुछ बिल्डुंग्सरोमान नॉवल में बयान किया जाता है। इसकी सेटिंग रखी गई एक फिक्शनल टाउन मैकोम में और फर्स्ट पर्सन इसका पॉइंट ऑफ व्यू है। अगर इस नॉवल के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो 1931 में नाइन ब्लैक बॉयज़ पर यह इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने टू वाइट गर्ल्स का रेप किया है। उन नाइन ब्लैक बॉयज़ को जेल में बंद कर दिया गया, उन्हें सख्त सज़ा दी गई। छः साल तक उनके ट्रायल्स चलते रहे।
इन ट्रायल्स को स्कॉट ब्रो ट्रायल्स का नाम दिया गया और अमेरिका में इसकी वजह से बड़े ज़ोरों शोर से रेसिज्म पर डिबेट होने लगी। छः साल तक ये मुकदमा चलता रहा, उन लड़कों को जेल में रखा गया और फिर एक लड़की ने गवाही बदल ली और कहा कि कोई भी रेप नहीं हुआ था। लेकिन फिर भी उन नौ में से पांच बॉयज़ को रेप के केस में सज़ा सुना दी गई। कहा जाता है कि इस केस से ही इंस्पायर होकर Harper Lee ने To Kill a Mockingbird लिखा, क्योंकि इस नॉवल में एक करेक्टर है टॉम रॉबिन्सन, उस पर भी रेसिज्म की वजह से झूठा इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इसने रेप किया है। इसको हम आगे नॉवल में डिटेल से डिस्कस करेंगे। अगर इस नॉवल के करेक्टर्स की बात करें तो सबसे पहले है जीन लुइस फिंच, जिसका निक नेम है स्काउट। हम इसको पूरे नॉवल में स्काउट ही कहेंगे। ये नॉवल की प्रोटैगोनिस्ट है, यानी मेन करेक्टर है। स्काउट ही नॉवल को नरेट करती है। ये six years old young girl है, बहुत ही इंटेलिजेंट है और एक्टिव है। पूरे नॉवल में ये रेसिज्म के बारे में सीखती है। फिर है जेरेमी एटिकस फिंच, जिसका निक नेम है जेम। पूरे नॉवल में हम इसको जेम ही कहेंगे। ये स्काउट का बड़ा भाई है जो नॉवल के दौरान ही ग्रो होता है। ये दोनों बच्चे आसपास सोसाइटी में बढ़ती हुई रेसिज्म की वजह से बहुत इफ़ेक्ट होते हैं। फिर है एटिकस फिंच, ये स्काउट के फादर हैं और इनका प्रोफेशन लॉयर है, यानी ये एक वकील हैं। ये जस्टिस और इक्वालिटी पर यकीन रखते हैं और अपने बच्चों को भी यही सिखाते हैं। ये एक ब्लैक मैन को डिफेंड करते हैं जिसका नाम है टॉम रॉबिन्सन। फिर है टॉम रॉबिन्सन, ये एक ब्लैक मैन है जिस पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इसने एक वाइट गर्ल का रेप किया है। इसके ट्रायल्स के ज़रिए ही नॉवल में रेसिज्म और जस्टिस जैसे थीम्स को हाईलाइट किया गया है। फिर है मेयाला यूवल, ये एक पुअर वाइट वुमन है और यही टॉम रॉबिन्सन पर रेप का इल्ज़ाम लगाती है। ये बहुत लोनली और आइसोलेटेड फील करती है, यानी बहुत तन्हा और अकेला महसूस करती है और रेसिस्ट सोसाइटी के प्रेशर में आकर ये टॉम रॉबिन्सन पर रेप का इल्ज़ाम लगाती है क्योंकि वो ब्लैक मैन था। फिर है बॉब यूवल, ये मियाला का फादर है, अब्यूजिव मैन है और रेसिस्ट है, यानी ब्लैक्स को अच्छा नहीं समझता और जो भी इसके अगेंस्ट खड़ा होता है ये उससे रिवेंज लेता है, यानी बदला लेता है। फिर है कैलपर्निया, ये फिंच फैमिली की हाउसकीपर है, ये ब्लैक वुमन है और ये स्काउट और जेम दोनों बच्चों से बिल्कुल माँ की तरह सलूक करती है, उन्हें मदर की तरह ट्रीट करती है, बच्चों को रेसिज्म की कॉम्प्लेक्सिटी समझने में मदद करती है, उन्हें बताती है कि रेसिज्म क्या है और ये क्यों है।
फिर है डिल हारिस, ये स्काउट और जेम का फ्रेंड है, उनके नेबरहुड में आकर रहता है, गर्मियों की छुट्टियां उनके साथ गुजारता है। ये इमेजिनेटिव है, एडवेंचरस है, उनको स्टोरी सुनाता है। नॉवल में डिल रिप्रेजेंट करता है इनोसेंस ऑफ चाइल्डहुड को। ये अपनी आंट मिस रेचल के पास आकर रहता है और ये आंट स्काउट और जेम के नेबरहुड में रहती हैं। फिर है बू रेडली, ये एक मिस्टीरियस आदमी है जो स्काउट और जेम के नेबरहुड में रहता है। ये कभी भी अपने घर से बाहर नहीं निकलता। नॉवल के शुरू में स्काउट और जेम इससे बहुत डरते हैं क्योंकि इसके रिलेटेड बहुत सारी अफवाहें थीं कि ये कैट्स और स्क्विरल्स खाता है, इसलिए बच्चे इससे बहुत डरते थे। लेकिन नॉवल के आखिर में उन्हें पता चलता है कि ये बहुत अच्छा इंसान है, बहुत काइंड और केयरिंग है। नॉवल के आखिर में ये बच्चों को बचाता भी है, उन्हें प्रोटेक्ट भी करता है। ये थे नॉवल के मेजर करेक्टर्स। चलिए अब समरी शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है एक छोटे से फिक्शनल टाउन से जिसका नाम है मैकॉम्ब। इस टाउन में छः साल की स्काउट अपने बड़े भाई जेम और अपने फादर एटिकस के साथ रहती है। जिस टाइम ये नॉवल लिखा गया उस टाइम अमेरिका में ग्रेट डिप्रेशन चल रहा था, जिसकी वजह से सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक चेंजेस हो रही थीं। लेकिन इस फैमिली की सोशल और इकोनॉमिक कंडीशंस अच्छी थीं क्योंकि एटिकस एक प्रोमिनेंट लॉयर था और वो अच्छा खासा कमा लेता था। एटिकस विडो था, इसकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी, यानी इन बच्चों की माँ मर चुकी थी और एक ब्लैक हाउसकीपर कैलपर्निया इनका मदर की तरह ख्याल रखती थी। स्काउट और जेम अपना ज़्यादातर वक्त इमेजिनेटिव स्टोरीज में गुजारते थे। एक साल गर्मियों की छुट्टियों में इनके नेबरहुड में एक लड़का आकर रहता है जिसका नाम था डिल। डिल अपनी आंट मिस रेचल के पास आकर रहने लगता है। स्काउट और जेम की इस डिल के साथ बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है क्योंकि डिल की इमेजिनेशन भी बहुत अच्छी थी और ये भी बहुत अच्छी स्टोरीज क्रिएट करता था। तीनों बच्चे बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं। फिर उन्हें पता चलता है कि उनके घरों के पास ही एक बहुत ही मिस्टीरियस हाउस है जिसे रेडली पैलेस कहते हैं। नीदन रेडली नाम का आदमी इस घर का मालिक था। बच्चों को पता चलता है कि इस मिस्टीरियस घर में एक आर्थर रेडली नाम का आदमी रहता है। वो हमेशा घर में रहता है, कभी भी अपने घर से बाहर नहीं निकला, कैट्स और स्क्वेरल्स खाता है। एक बार उसने अपने फादर को भी सीजर से जख्मी किया। बच्चे इससे बहुत डरते थे और इसे बू कहते थे।
एक दिन खेलते खेलते जेम इस रेडली हाउस को टच करता है तो स्काउट कहती है कि उसने देखा है कि इस घर में कोई था और पर्दे के पीछे से उन्हें देख रहा था। फिर गर्मियों का मौसम ख़त्म हो जाता है तो डिल वापस चला जाता है। स्काउट स्कूल जाना शुरू कर देती है, लेकिन स्कूल उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। स्कूल में उसका बिल्कुल भी दिल नहीं लगता। स्कूल में टीचर स्काउट को डांटती है। स्काउट की टीचर का नाम है मिस कैरोलिन। पहले दिन ही मिस कैरोलिन स्काउट को डांटती है कि उसे पढ़ना लिखना आता है, क्योंकि वो बहुत देर से स्कूल आई है। छः साल उसने घर में गुजारे हैं। स्काउट को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वो घर वापस आकर अपने फादर को बताती है। तो एटिकस उसे समझाते हैं और कहते हैं कि खुद को दूसरों की जगह रख कर देखो, फिर तुम्हारा पर्सपेक्टिव चेंज हो जाएगा और तुम्हें सब कुछ अच्छी तरह समझ में आएगा। फिर इसी दौरान एक और इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। स्काउट और जिम को एक दरख्त मिलता है। रेडली हाउस के पास एक दरख्त था। उस ट्री में एक सुराख था। उस सुराख से उन बच्चों को कुछ गिफ्ट्स मिलते हैं, जैसे च्युंगम वगैरह। बच्चे वो गिफ्ट्स देखकर बहुत खुश हो जाते हैं और उन्होंने जो अफवाहें सुन रखी थी कि रेडली हाउस के पास जो भी चीज़ें हैं वो सब पॉइजनिंग है, उन सब में जहर है। बच्चे अब इन अफवाहों पर यकीन नहीं करते, वो इन रूमर्स को इग्नोर कर देते हैं और उस ट्री के पास जाकर वहाँ से गिफ्ट्स लेते थे। फिर गर्मियों का मौसम दोबारा आता है, डिल वापस आ जाता है तो वो तीनों मिलकर दोबारा से रेडली हाउस को जानने की कोशिश करने लगते हैं। एक रात वो रेडली हाउस के पास जाते हैं और चुपके से विंडो के अंदर देखने की कोशिश करते हैं, यानी खिड़की से झांकने की कोशिश करते हैं, लेकिन नाथन रेडली उन्हें देख लेता है। नाथन रेडली इस घर का मालिक है। जब नाथन रेडली उन्हें देखता है तो बच्चे जल्दी से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन वहाँ फेंस लगी होती है, यानी बाड़ लगी होती है, तो उस फेंस में जेम की पैंट फंस जाती है। जेम अपनी पैंट वहीं छोड़कर जल्दी से भाग जाता है। फिर जब बाद में वो अपनी पैंट वापस लेने जाता है तो देखता है कि उस पैंट को स्टिच करके बहुत अच्छी तरह से फोल्ड करके वहाँ पे रख दिया गया था। जेम अपनी पैंट लेकर वापस आ जाता है। फिर वो बच्चे उस ट्री के पास जाते हैं। ट्री के होल से, यानी ट्री में जो सुराख था, उन्हें दोबारा से वहाँ से गिफ्ट्स मिलते हैं। लेकिन नाथन रेडली उस होल को फिलअप कर देता है और कहता है कि ये ट्री डेड हो रहा था, इसलिए मुझे ये सुराख बंद करना पड़ा। जेम बहुत हर्ट हो जाता है, ख़ास तौर पर जब एटिकस ये कहते हैं कि ये ट्री डेड होता तो नहीं नज़र आ रहा, तो बच्चे बहुत सैड फील करते हैं। यूं ही कुछ महीने गुजर जाते हैं, फिर सर्दियों का मौसम आता है। एक दिन इनके नेबरहुड मिस मॉडी एकिंसन के घर में आग लग जाती है। स्काउट और जेम इस आग को देख रहे होते हैं तो कोई चुपके से आता है और स्काउट के शोल्डर पर एक ब्लैंकेट डाल देता है, यानी स्काउट के कंधे पर एक कंबल डाल देता है ताकि वो इस आग से बच सके।
जेम कहता है कि मुझे यूं लग रहा है कि ये काम बू रेडली ने किया है। एटिकस चूंकि एक बहुत अच्छे और बहुत प्रोमिनेंट लॉयर थे, तो इसी साल कोर्ट उन्हें अपॉइंट करती है कि वो एक ब्लैक मैन के केस को हैंडल करें, एक ब्लैक मैन को डिफेंड करें। इस ब्लैक मैन का नाम है टॉम रॉबिन्सन और इस पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इसने एक वाइट गर्ल का रेप किया है। उस वाइट गर्ल का नाम है मियोला यूवल और ये एक पुअर मैन की बेटी है जिसका नाम है बॉब यूवल। बॉब बहुत ही बुरा आदमी है, ये एब्यूसिव है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और एक रेसिस्ट है, यानी ये ब्लैक्स को अच्छा नहीं समझता, उनसे नफरत करता है। इसलिए ये अपनी बेटी को फोर्स करता है कि वो टॉम पर केस करे, लेकिन एटिकस इस ब्लैक मैन को डिफेंड करता है, यानी टॉम रॉबिन्सन का केस लड़ता है, टॉम रॉबिन्सन की मदद करता है। इस केस की वजह से एटिकस और उसके बच्चों को बहुत सफ़र करना पड़ता है, बहुत मुश्किलात बर्दाश्त करना पड़ती हैं। स्कूल में सब लोग जेम को बुरा भला कहते थे, उनसे लड़ते थे कि उनका फादर एक ब्लैक मैन को डिफेंड कर रहा है, एक ब्लैक मैन का केस लड़ रहा है। फिर एक बार संडे का दिन होता है, लेकिन एटिकस घर नहीं होता। कलपर्निया बच्चों को अपने साथ चर्च में ले जाती है। ये चर्च ब्लैक कम्युनिटी का था। वहाँ सब लोग स्काउट और जेम का बहुत खुशी से welcome करते हैं और उन्हें देखकर बहुत एक्साइटेड होते हैं क्योंकि उनका फादर एक ब्लैक मैन को डिफेंड कर रहा था। तो वो सब लोग इन बच्चों से बहुत अच्छा सलूक करते हैं। जब वो घर वापस आते हैं तो घर में उनकी आंट अलेक्जेंड्रा आई होती है। ये एटिकस की सिस्टर थी और ये इसलिए आई थी ताकि स्काउट को कुछ फीमेल्स वाली क्वालिटी सिखा सके, उसे कुछ औरतों वाले मैनर्स सिखा सके। आंट अलेक्जेंड्रा बच्चों को डांटती थी और कल्पर्निया को भी अच्छा नहीं समझती थी। वो बच्चों को मना कर देती है कि वो कल्पर्निया के साथ कहीं ना जाएं, ना उसके साथ चर्च जाएं और ना उसके घर जाएं। आंट अलेक्जेंड्रा बहुत कंजर्वेटिव थी, यानी बहुत नैरो माइंडेड थी। फिर दूसरी तरफ टॉम के ट्रायल्स शुरू हो जाते हैं। एटिकस बहुत अच्छे तरीके से टॉम को डिफेंड करता है और कहता है कि म्योला और मिस्टर यूवल दोनों झूठ बोल रहे हैं। एटिकस कहता है कि जिसने भी म्योला को नुकसान पहुंचाया है और मारा है वो लेफ्ट हैंडेड था, यानी वो बायां बाजू इस्तेमाल करता था, वो अपनी लेफ्ट आर्म ज़्यादा इस्तेमाल करता था। लेकिन टॉम लेफ्ट हैंडेड नहीं है और उसका बायां बाजू ठीक तरह से काम भी नहीं करता, इसलिए म्योला को नुकसान टॉम ने नहीं पहुंचाया, बल्कि बॉब खुद लेफ्ट हैंडेड है और ये बहुत ही बुरा आदमी है, एब्यूसिव है।
स्काउट, जेम और डिल तीनों छुप कर बैल्कनी से ये ट्रायल देख रहे होते हैं। एटिकस टॉम की बेगुनाही साबित कर देता है, लेकिन जज वाइट मैन था, इसलिए वो टॉम के अगेंस्ट फैसला करता है। वो टॉम को जेल में बंद कर देने का फैसला सुनाता है। टॉम वहाँ से भागने की कोशिश करता है तो उसे शूट कर दिया जाता है। जेम ये सब देखकर बहुत हर्ट होता है कि किस तरह ब्लैक लोगों के साथ बुरा सलूक किया जाता है, उन्हें इंसाफ नहीं मिलता, यानी उन्हें जस्टिस नहीं मिलता। अब चूंकि म्योला और बॉब के फेवर में ये फैसला हुआ था, फिर भी बॉब एटिकस को धमकी देता है कि एटिकस ने उसके साथ अच्छा नहीं किया, अदालत में उसे बेवकूफ़ बनाया है। फिर एक रात जेम और स्काउट एक पार्टी से घर जा रहे होते हैं तो बॉब यूवल उन पर हमला कर देता है। स्काउट कुछ ज़्यादा नहीं देख पाती, लेकिन जेम का बाजू टूट जाता है। फिर कोई आदमी आता है, आकर उनकी मदद करता है। बॉब यूवल को चाकू लगता है और उसकी वहीं पे डेथ हो जाती है। वो आदमी जेम और स्काउट को बचाता है, जेम को उठाकर वापस घर ले आता है। और जब वो घर वापस आते हैं तो स्काउट को पता चलता है कि वो आदमी कोई और नहीं बल्कि बू रेडली है, उसी मिस्टीरियस घर में रहने वाला बू रेडली जिसको वो जानने की कोशिश कर रहे थे। फिर स्काउट रेडली को उसके घर छोड़ने जाती है। वहाँ खड़ी होकर वो पूरी दुनिया को रेडली के पर्सपेक्टिव से देखती है। वो रेडली के पर्सपेक्टिव से दुनिया को समझने की कोशिश करती है कि बू बहुत अच्छा है और किस तरह इसने उनकी जान बचाई। फिर वो घर वापस आती है तो एटिकस उसे स्टोरी सुनाते हैं और वो सो जाती है। यहीं पे ये नॉवल एंड होता है। नॉवल के शुरू में जो बच्चों का पर्सपेक्टिव था, जिस पर्सपेक्टिव से वो दुनिया को देखते थे, नॉवल के आखिर में वो पूरी तरह से बदल चुका था। वो रेसिज्म को जान चुके थे और इक्वालिटी और जस्टिस का लेसन भी सीख चुके थे। अगर इस नॉवल के मेजर थीम्स की बात करें तो, तो थ्रू आउट the novel हमने रेसिज्म, डिस्क्रिमिनेशन, जस्टिस जैसे थीम्स प्रोमिनेंट देखे हैं। Mockingbird यहाँ हाईली सिंबॉलिक है। Mockingbird सिंबलाइज करता है ब्लैक लोगों को, यानी ब्लैक कम्युनिटी को। व्यूअर्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching.